Hello friends, welcome to the channel Homeo Gardening. कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing good. आज हम बात करेंगे cabbage moth के बारे में। cabbage moth जिसे कि diamond back moth भी बोलते हैं। तो फूल गोभी और पत्ते गोभी के प्लांट में जो कीड़े हो जाते हैं, जो कैटरपिलर्स हो जाते हैं, उनके बारे में बात करेंगे कि वो क्या होते हैं, कैसे उनको हम ऑर्गेनिकली प्रिवेंट कर सकते हैं और अगर ऑर्गेनिक सॉल्यूशंस काम ना करें तो homeopathy की हेल्प से उनका कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो जो बेसिकली जो cabbage moth होते हैं वो कैटरपिलर्स होते हैं। कैटरपिलर्स जिसे कि हम सुंडी भी बोलते हैं हिंदी में, और ये पत्ते खाते हैं और पत्तों में आपको छोटे-छोटे होल्स देखने को मिलते हैं और पत्तों की नीचे वाली साइड पे इनके लार्वे होते हैं जहाँ पे ये एग्स देते हैं। वो लार्वे जो हैं वो धीरे-धीरे कैटरपिलर में डेवलप हो जाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा नुकसान करते हैं। ब्रासिका फैमिली में जो ये पत, फूल गोभी, पत्ता गोभी वगैरह की फसल होगी, इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं। कई बार ये जैसे ऊपर आपको स्क्रीन में दिख रहे हैं इस कलर के भी होते हैं और ये सबसे ज़्यादा पत्ता गोभी में होते हैं, फूल गोभी में होते हैं। ब्रासिका फैमिली में जो भी सब्जियां आती हैं जैसे कि ब्रोकली होगी, फूल गोभी होगी, पत्ता गोभी होगी, केल जो होती है, केल एक वेजिटेबल है, इंग्लिश वेजिटेबल है जो फ़ॉरेन में उगाई जाती है। बॉकचॉय एक सब्ज़ी होती है, उसमें भी ये देखने को मिलता है। ब्रासिका फैमिली की जो वेजिटेबल्स हैं तो उनमें ये सबसे ज़्यादा अफेक्ट करते हैं और धीरे-धीरे ये सारे पत्तों को खा के ख़राब कर देते हैं। और जो गोभी या पत्ता गोभी होती है उसमें जो हेड फॉर्मेशन है, मतलब जो उनका फूल बनता है फूल गोभी या पत्ता गोभी का, वो नहीं बनने देते अगर इनके डैमेज को टाइमली प्रिवेंट ना किया जाए या इन्हें टाइमली ख़त्म ना किया जाए तो जो हेड फॉर्मेशन होती है इन सारी वेजिटेबल्स में, मतलब जो फूल बनता है, गोभी बनती है, पत्ता गोभी बनती है, ब्रोकली बनती है या फूल गोभी बनती है, ये उसे अच्छे से फूल को बनने नहीं देते या अगर फूल बन भी जाता है तो उसे ये ख़राब कर देते हैं, डिके कर देते हैं। तो इसलिए इनका टाइमली जो इलाज है या सफाया करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और ये यंग जो सीडलिंग्स होती हैं, जैसे आपने अगर गोभी, पत्ता गोभी या ब्रोकली की पौध लगाई है तो ये यंग सीडलिंग्स में भी अटैक करते हैं और जब प्लांट मैच्योर हो जाता है उस पर भी अटैक करते हैं। और फ्लावर जब फॉर्म हो जाता है, हेड फॉर्म हो जाता है, गोभी वगैरह बन जाती है, तो ये उसको भी ख़राब करते हैं। तो फार्मर्स के लिए ये बहुत ही बड़ी एक प्रॉब्लम है कैटरपिलर्स की या cabbage moth की, क्योंकि देखिए फूल को जब ये अफेक्ट करते हैं तो फूल के ऊपर अगर हम कोई भी केमिकल पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड स्प्रे करेंगे तो जो फूल ही होता है इन सब्जियों का जो हम लोग कंज्यूम करते हैं, और उस पर अगर किसी केमिकल पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड का स्प्रे रहेगा तो ऑब्वियसली जो हमारी हेल्थ को बहुत ज़्यादा वो अफेक्ट करेगा, बहुत ज़्यादा हेल्थ को जो है वो ख़राब करेगा। तो इसलिए ट्राई करिए, अगर आपने अपने गार्डन में ये प्लांट्स लगा रखे हैं फूल गोभी या पत्ता गोभी, तो टाइमली चेक करते रहें। ये जो एक सनफ्लावर का प्लांट होता है, टोमेटोज़ को भी अफेक्ट करते हैं और जो सनफ्लावर का प्लांट है उसे भी अफेक्ट करते हैं। तो इसका ऑर्गेनिक प्रिवेंशन जो है वो फार्मर्स कैसे करते हैं कि जहाँ पे भी उन्होंने पत्ता गोभी या फूल गोभी लगाई होती है तो उसकी बाउंड्री पे जो सरसों लगा देते हैं, क्योंकि सरसों की जो स्मेल होती है उससे ये अट्रैक्ट होता है cabbage moth या कैटरपिलर। तो ये फिर गोभी और पत्ता गोभी वगैरह को छोड़ के सरसों की फसल पे चला जाता है। और नीम ऑयल अगर हम टाइमली स्प्रे करते रहें, मतलब जब पौधा छोटा है तब से हम रेगुलर इंटरवल पे अगर नीम ऑयल स्प्रे करते रहें तो वैसे इसे प्रिवेंट किया जा सकता है। और कई बार देखिए कुछ केसेस में नीम ऑयल काम नहीं करता तो उस केसेस में फिर हम homeopathy की हेल्प ले सकते हैं। homeopathy में तीन मेडिसिन्स के नाम मैं आपको बताऊंगी। इन तीनों में से जो भी आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाए एक ही मेडिसिन आपको यूज़ करनी है। मेडिसिन का नाम ऊपर आपको दिया है, बॉम्बिक्स प्रोसेशनिया सिक्स पावर में आपको लेनी है, या फिर बेसिलस थ्यूरिनजिएंसिस इसको भी आपने सिक्स पावर में लेना है, या सैम्बुगस नाइग्रा इसको भी आपने सिक्स पावर में लेना है। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इन तीनों में से सिर्फ आपको एट अ टाइम एक ही मेडिसिन यूज़ करनी है। ये तीन ऑप्शंस दी हैं मैंने आपको, जो मेडिसिन आपको तीनों में से इजीली अवेलेबल हो जाए वो तीनों आप यूज़ करते हैं। तीनों ही कैटरपिलर को दूर भगाने में इक्वली अच्छा काम करती हैं। तो मेडिसिन को आपने यूज़ कैसे करना है, जो भी मेडिसिन आपने ली है तीनों में से कोई भी, उसकी दो ड्रॉप्स एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके आपने प्लांट की रूट्स में दे देनी है। अगर आपका खेत है तो अपनी क्रॉप के हिसाब से आप जो सॉल्यूशन है बना सकते हैं, लेकिन रेशियो जो है वो यही रहती है कि एक लीटर पानी में दो ड्रॉप्स के हिसाब से आपने मेडिसिन मिक्स करनी है। और जहाँ पे भी आपका चाहे खेत है, चाहे आपका किचन गार्डन है या आपका कंटेनर गार्डनर है, तो जहाँ पे भी आपके ये गोभी के प्लांट्स लगे हुए हैं उन प्लांट्स में आप दे दीजिए, रूट्स में भी दे दीजिए और थोड़ा सा पत्तों पे प्लांट के ऊपर और नीचे भी अच्छे से स्प्रे कर दीजिए। उसके बाद आपने हफ्ते तक वेट करनी है। अगर आपके न्यू लीव्स जो हैं वो वैसे तो एक डोज़ में ही जो कैटरपिलर हैं वो छोड़ के भाग जाएंगे आपके गोभी के प्लांट्स को, नहीं तो आप हफ्ते के गैप पे चार डोजेस दे सकते हैं। मतलब हफ्ते हफ्ते के गैप पे टोटल आपको चार डोजेस देनी है। उसके बाद जो है आपने ट्रीटमेंट बंद कर देना है। आप देखेंगे कि जो आपके नए लीव्स आएंगे वो उसमें जो होल्स नहीं होंगे, कैटरपिलर्स जो हैं वो झड़ के या मर के गिर जाएंगे नीचे और आपके गार्डन को छोड़ के चले जाएंगे। तो इसमें जो एक मेडिसिन मैंने आपको बेसिलस थ्यूरिनजेंसिस बताई है सेकंड नंबर पे, उससे एक बहुत ही ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड भी बनता है जो इसी चीज़ के लिए यूज़ होता है, cabbage moth के लिए, जिसे हम diamond back moth भी बोलते हैं, या जो गोभी में सुंडी हो जाती है गोभी वर्गीय फसलों में, तो वो जो पेस्टिसाइड है बेसिलस थ्यूरिनजेंसिस का वो काफ़ी यूज़ होता है इस चीज़ के लिए। तो इसी से ये मेडिसिन भी बनती है बेसिलस थ्यूरिनजेंसिस। तो अगर आपको मेडिसिन मिल जाए तो आप मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं, अगर आप पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड नहीं यूज़ करना चाहते। इससे क्या होता है कि जो फसलें हैं उनके जो पत्तों का टेस्ट है वो कैटरपिलर को पसंद नहीं आता दवाई की एप्लीकेशन के बाद, और वो अपने आप गार्डन को छोड़ के चले जाते हैं। देखिए, होम गार्डन में अगर हमारे दो चार प्लांट्स होते हैं तो उसमें अगर हम कैटरपिलर हमें दिख जाता है तो हम उसे अपने गार्डन से दूर भेज सकते हैं। लेकिन खेतों में जहाँ पे जो फसल है वो काफ़ी क्वांटिटी में होती है तो वहाँ पे मैनुअली इन्हें रिमूव करना इम्पॉसिबल हो जाता है, तो वहाँ पे हमें पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड की हेल्प लेनी पड़ती है। तो बेटर है अगर आपके ऑर्गेनिक सॉल्यूशंस काम करें तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन केमिकल पेस्टिसाइड के स्प्रे बिल्कुल नहीं करना चाहिए और बेटर है कि आप homeopathy की हेल्प ले सकें। homeopathy जो है आपको देखेंगे एक या चार डोजेज़ में आपको मैक्सिमम जो है बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकल जाएगा और कोई इसका एनवायरनमेंट पॉल्यूशन नहीं होगा, कोई आपकी हेल्थ को नुकसान नहीं होगा और जो आपकी प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगी। एक्चुअली होम्योपैथिक मेडिसिन देने के बाद प्लांट की जो इम्यूनिटी है वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है, प्लांट की रेजिस्टेंस बढ़ जाती है, तो जिससे जो है पेस्ट उसे अटैक नहीं कर पाता। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.